C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय एक, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन, पृष्ठ एक से पृष्ठ सोलह तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय एक, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन, पृष्ठ एक। ग्रीष्मावकाश में पहेली और बूझो अपने चाचा के घर गए। उनके चाचा एक किसान हैं। एक दिन उन्होंने खेत में कुछ औजार देखे, जैसे कि खुरपी, दराती, बेलचा, Hal इत्यादि। बूझो ने पूछा, मैं जानना चाहता हूं कि हम इन औजारों का उपयोग कहां और कैसे करते हैं? आप पढ़ चुके हैं कि सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। पौधे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। क्या आपको याद है कि हरे पौधे अपना भोजन किस प्रकार संश्लेषित करते हैं? मनुष्य सहित सभी जंतु भोजन बनाने में असमर्थ हैं। तो जंतुओं के भोजन का स्रोत क्या है? परंतु हम भोजन ग्रहण ही क्यों करते हैं? आप जानते ही हैं कि सजीव भोजन से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग विभिन्न जैविक प्रक्रमों जैसे पाचन, श्वसन एवं उत्सर्जन के संपादन में करते हैं। हम अपना भोजन पौधों अथवा जंतुओं या दोनों से ही प्राप्त करते हैं। बूझो ने पूछा, क्योंकि हम सभी को भोजन की आवश्यकता होती है, अतः हम अपने देश के इतने अधिक लोगों को भोजन किस प्रकार उपलब्ध करा सकते हैं? इस पर पहेली ने कहा, भोजन का बड़े स्तर पर उत्पादन करना आवश्यक है। एक विशाल जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए इसका नियमित उत्पादन, उचित प्रबंधन एवं वितरण आवश्यक है। एक दशमलव एक, Krishi Paddhtiyaan. इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से में कुछ आवश्यक जानकारी दी गई है।
लगभग दस हज़ार ईसा पूर्व तक मनुष्य घुमंतु थे। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक भोजन एवं आवास की खोज में समूह में विचरण करते रहते थे। वे कच्चे फल और सब्ज़ियाँ खाते थे और उन्होंने भोजन के लिए जंतुओं का शिकार करना प्रारंभ किया। कालांतर में खेती कर चावल, गेहूँ एवं अन्य खाद्य फ़सलों को उत्पादित कर सकें। इस प्रकार कृषि का प्रारंभ हुआ। जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो इसे फ़सल कहते हैं। उदाहरण के लिए गेहूँ की फ़सल का अर्थ है कि खेत में उगाए जाने वाले सभी पौधे गेहूँ के हैं। आप जानते ही हैं कि फसलें विभिन्न प्रकार की होती हैं, जैसे कि अन्न, सब्ज़ियाँ एवं फल। जिस मौसम में ये पौधे उगाए जाते हैं, उसके आधार पर हम फसलों का वर्गीकरण कर सकते हैं। भारत एक विशाल देश है। यहाँ ताप, आर्द्रता और वर्षा जैसी जलवायु परिस्थितियाँ एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न हैं। अतः देश के विभिन्न भागों में विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। पृष्ठ दो। इस विविधता के बावजूद मोटे तौर पर फसलों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। वे इस प्रकार हैं। एक, Khareef फसल। वो फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है, Khareef फसल कहलाती है। भारत में वर्षा ऋतु सामान्यतः जून से सितंबर तक होती है। धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास इत्यादि Khareef फसलें हैं। दो, Rabi फसल। शीत ऋतु यानी अक्टूबर से मार्च तक में उगाई जाने वाली फसलें Rabi फसलें कहलाती हैं। गेहूँ, चना, मटर, सरसों तथा अलसी Rabi फसल के उदाहरण हैं। इसके अलावा कई स्थानों पर दालें और सब्जियाँ ग्रीष्म में उगाई जाती हैं। एक दशमलव दो। आधारिक Phasal Paddhtiyaan. बूझो ने पूछा, धान को शीत ऋतु में क्यों नहीं उगाया जा सकता? पहेली ने कहा, धान को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, अतः इसे केवल वर्षा ऋतु में ही उगाते हैं।
फसल उगाने के लिए किसान को अनेक क्रियाकलाप सामयिक अवधि में करने पड़ते हैं। आप देखेंगे कि ये क्रियाकलाप उस प्रकार के हैं जिनका उपयोग माली अथवा आप सजावटी पौधे उगाने के लिए करते हैं। ये क्रियाकलाप अथवा कार्य Krishi Paddhtiyaan जो आगे दिए गए हैं। एक, मिट्टी तैयार करना। दो, Buaai. तीन, खाद एवं Urvarak देना। चार, Sinchaayi. पाँच, Kharpatwaar से सुरक्षा। छह, Kataayi. सात, Bhandaran. एक दशमलव तीन, मिट्टी तैयार करना। फसल उगाने से पहले मिट्टी तैयार करना प्रथम चरण है। मिट्टी को पलटना तथा इसे पोला बनाना कृषि का अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है। इससे जड़ें भूमि में गहराई तक जा सकती हैं। पोली मिट्टी में गहराई में धंसी जड़ें भी सरलता से श्वसन कर सकती हैं। पोली मिट्टी किस प्रकार पौधों की जड़ों को सरलता से श्वसन करने में सहायक है? पोली मिट्टी मिट्टी में रहने वाले केंचुओं और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करने में सहायता करती है। ये जीव किसानों के मित्र हैं, क्योंकि ये मिट्टी को और पलटकर पोला करते हैं और ह्यूमस बनाते हैं। परंतु मिट्टी को पलटना और पोला करना क्यों आवश्यक है? आप पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं कि मिट्टी में खनिज, जल, वायु तथा कुछ सजीव होते हैं। इसके अतिरिक्त मृत पौधे एवं जंतु भी मिट्टी में पाए जाने वाले जीवों द्वारा अपघटित होते हैं। इस प्रक्रम में मृत जीवों में पाए जाने वाले पोषक मिट्टी में निर्युक्त होते हैं। ये पोषक पौधों द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। क्योंकि ऊपरी परत के कुछ सेंटीमीटर की मिट्टी ही पौधे की वृद्धि में सहायक है, इसे उलटने पलटने और पोला करने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं और पौधे इन पोषक पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं। अतः मिट्टी को उलटना पलटना एवं पोला करना फसल उगाने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।
पृष्ठ तीन। मिट्टी को उलटने पलटने एवं पोला करने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। इसे हल चलाकर करते हैं। हल लकड़ी अथवा लोहे के बने होते हैं। यदि मिट्टी अत्यंत सूखी है तो जुताई से पहले इसे पानी देने की आवश्यकता भी पड़ सकती है। जुते हुए खेत में मिट्टी के बड़े-बड़े ढेले भी हो सकते हैं। इन्हें एक पाटल की सहायता से तोड़ना आवश्यक है। Buaai एवं Sinchaayi के लिए खेत को समतल करना आवश्यक है। ये कार्य पाटल द्वारा किया जाता है। कभी-कभी जुताई से पहले खाद दी जाती है। इससे जुताई के समय खाद मिट्टी में भलीभांति मिल जाती है। Buaai से पहले खेत में पानी दिया जाता है। कृषि औजार। अच्छी उपज के लिए Buaai से पहले मिट्टी को भुरभुरा करना आवश्यक है। ये कार्य अनेक औजारों से किया जाता है। हल, कुदाली एवं कल्टीवेटर इस कार्य में उपयोग किए जाने वाले प्रमुख औजार हैं। हल। प्राचीन काल से ही हल का उपयोग जुताई, खाद व Urvarak मिलाने, Kharpatwaar निकालने एवं मिट्टी खुरचने के लिए किया जाता रहा है। ये औजार लकड़ी का बना होता है जिसे बैलों की जोड़ी अथवा अन्य पशुओं जैसे घोड़े, ऊंट की सहायता से खींचा जाता है। इसमें लोहे की मजबूत तिकोनी पत्ती होती है जिसे फाल कहते हैं। हल का मुख्य भाग लंबी लकड़ी का बना होता है जिसे हल शाफ्ट कहते हैं। इसके एक सिरे पर हैंडल होता है तथा दूसरा सिरा जोत के डंडे से जुड़ा होता है जिसे बैलों की गर्दन के ऊपर रखा जाता है। एक जोड़ी बैल एवं एक आदमी इसे सरलता से चला सकता है। चित्र एक दशमलव एक ए। आजकल लोहे के हल तेजी से देसी लकड़ी के हल की जगह ले रहे हैं। इस पृष्ठ पर नीचे खेत को जोतने का दृश्य दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव एक ए हल।
इस चित्र में हल शाफ्ट, फाल एवं जोत स्पष्ट रूप से दिखाए गए हैं। कुदाली ये एक सरल औजार है जिसका उपयोग Kharpatwaar निकालने एवं मिट्टी को पोला करने के लिए किया जाता है। इसमें लकड़ी अथवा लोहे की छड़ होती है, जिसके एक सिरे पर लोहे की चौड़ी और मुड़ी प्लेट लगी होती है, जो ब्लेड की तरह कार्य करती है। इसका दूसरा सिरा पशुओं द्वारा खींचा जाता है। चित्र एक दशमलव एक बी पृष्ठ चार। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव एक बी कुदाली। इस चित्र में कुदाली के मुख्य भाग स्पष्ट रूप से दिखाए गए हैं। पकड़, हैंडल, मुड़ी प्लेट, छड़, जोत, कल्टीवेटर। आजकल जुताई ट्रैक्टर द्वारा संचालित कल्टीवेटर से की जाती है। कल्टीवेटर के उपयोग से श्रम एवं समय दोनों की बचत होती है। चित्र एक दशमलव एक सी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव एक सी। कल्टीवेटर को ट्रैक्टर द्वारा चलाते हुए। एक दशमलव चार Buaai. Buaai फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। बोने से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले साफ एवं स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है। किसान अधिक उपज देने वाले बीजों को प्राथमिकता देता है। बीजों का चयन। पहेली ने कहा, एक दिन मैंने अपनी मां को देखा कि मां चने के कुछ बीज एक बर्तन में रखकर उसमें कुछ पानी डाल रही हैं। कुछ मिनट पश्चात कुछ बीज पानी के ऊपर तैरने लगे। मुझे आश्चर्य हुआ कि कुछ बीज पानी के ऊपर क्यों तैरने लगे। क्रियाकलाप एक दशमलव एक।
इस पृष्ठ पर ऊपर नीले रंग के बक्से में आपसे कुछ करने के लिए कहा गया है। एक बीकर लेकर इसे पानी से आधा भरिए। इसमें एक मुट्ठी गेहूँ के दाने डालकर भली भांति हिलाइए। कुछ समय प्रतीक्षा कीजिए। क्या कुछ बीज जल के ऊपर तैरने लगते हैं? जो बीज पानी में बैठ जाते हैं, वे हल्के हैं या भारी हैं? क्षतिग्रस्त बीज खोखले हो जाते हैं और इस कारण हल्के होते हैं। अतः ये जल पर तैरने लगते हैं। अच्छे और स्वस्थ बीजों को क्षतिग्रस्त बीजों से अलग करने की ये एक अच्छी विधि है। Buaai से पहले बीज बोने के औजारों के बारे में जानना आवश्यक है। चित्र एक दशमलव दो ए, बी। परंपरागत औजार। परंपरागत रूप से बीजों की Buaai में इस्तेमाल किया जाने वाला औजार कीप के आकार का होता है। चित्र एक दशमलव दो ए। बीजों को कीप के अंदर डालने पर ये दो या तीन नुकीले सिरे वाले पाइपों से गुजरते हैं। ये सिरे मिट्टी को भेद कर बीज को स्थापित कर देते हैं। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव दो ए। बीज बोने का पारंपरिक तरीका। पृष्ठ पाँच। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। एक दशमलव दो B. Seed drill. Seed drill. आजकल Buaai के लिए ट्रैक्टर द्वारा संचालित सीड ड्रिल चित्र एक दशमलव दो बी का उपयोग होता है। इसके द्वारा बीजों में समान दूरी एवं गहराई बनी रहती है। ये सुनिश्चित करता है कि Buaai के बाद बीज मिट्टी द्वारा ढक जाए। इससे बीजों को पक्षियों द्वारा खाए जाने से रोका जा सकता है। सीड ड्रिल द्वारा Buaai करने से समय एवं श्रम दोनों की ही बचत होती है। बूझो ने पूछा, मेरे विद्यालय के समीप एक पौधशाला यानी नर्सरी है। मैंने देखा कि पौधे छोटे-छोटे थैलों में रखे हैं। वे इस प्रकार क्यों रखे गए हैं?
पहेली ने बताया, धान जैसे कुछ पौधों के बीजों को पहले पौधशाला में उगाया जाता है। पौध तैयार हो जाने पर उन्हें हाथों द्वारा खेत में रोपित कर देते हैं। कुछ वनीय पौधे एवं पुष्पी पौधे भी पौधशाला में उगाए जाते हैं। पौधों को अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों के बीच उचित दूरी होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इससे पौधों को सूर्य का प्रकाश, पोषक एवं जल पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होता है। अधिक घनेपन को रोकने के लिए कुछ पौधों को निकालकर हटा दिया जाता है। एक दशमलव पाँच। खाद एवं Urvarak मिलाना। वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है, उन्हें खाद एवं Urvarak कहते हैं। बूझो ने पूछा, मैंने एक खेत में उगने वाली स्वस्थ फसल पौधों को देखा, जबकि पास के खेत में पौधे कमजोर थे। कुछ पौधे अन्य पौधों की तुलना में ज्यादा अच्छी तरह से क्यों उगते हैं? मिट्टी फसल को खनिज पदार्थ प्रदान करती है। ये पोषक पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कुछ क्षेत्रों में किसान खेत में एक के बाद दूसरी फसल उगाता रहता है। खेत कभी भी खाली नहीं छोड़े जाते। कल्पना कीजिए कि पोषकों का क्या होता है। फसलों के लगातार उगाने से मिट्टी में कुछ पोषकों की कमी हो जाती है। इस क्षति को पूरा करने हेतु किसान खेतों में खाद देते हैं। ये प्रक्रम खाद देना कहलाता है। अपर्याप्त खाद देने से पौधे कमजोर हो जाते हैं। खाद एक कार्बनिक यानी जैविक पदार्थ है जो कि पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होती है। किसान पादप एवं जंतु अपशिष्टों को एक गड्ढे में डालते जाते हैं तथा इसका अपघटन होने के लिए खुले में छोड़ देते हैं। अपघटन कुछ सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। अपघटित पदार्थ खाद के रूप में उपयोग किया जाता है। आप कक्षा छह में वर्मी कंपोस्टिंग अथवा केंचुए द्वारा खाद तैयार करने के विषय में पढ़ चुके हैं। पृष्ठ छह। क्रियाकलाप एक दशमलव दो।
मूंग अथवा चने के बीज लेकर उन्हें अंकुरित कीजिए। इनमें से एक ही आकार वाले तीन नवोद्भिद छांट लीजिए। अब तीन गिलास अथवा ऐसे ही पात्र लीजिए। इन पर ए, बी एवं सी निशान लगाइए। गिलास ए में थोड़ी सी मिट्टी लेकर इसमें थोड़ी सी गोबर की खाद मिलाइए। गिलास बी में समान मात्रा में मिट्टी लेकर उसमें थोड़ा सा यूरिया मिलाइए। गिलास सी में कुछ मिट्टी लीजिए, बिना कुछ मिलाए। चित्र एक दशमलव तीन ए। अब इनमें पानी की समान मात्रा डालकर सुरक्षित स्थान पर रख दीजिए। प्रतिदिन पानी देते रहिए। सात से दस दिनों बाद उनकी वृद्धि को नोट कीजिए। चित्र एक दशमलव तीन बी। चित्र एक दशमलव तीन ए। यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें दो कन्याएँ बैठी हुई एक प्रयोग कर रही हैं। चित्र एक दशमलव तीन ए, प्रयोग की तैयारी। इसके नीचे एक और चित्र दिखाया गया है जिसमें ए, बी और सी मार्किंग के साथ तीन गिलास रखे हुए हैं। चित्र एक दशमलव तीन बी। खाद एवं Urvarak के साथ पौध की वृद्धि। क्या तीनों गिलासों के पौधों में वृद्धि की गति एक समान है? किस गिलास में पौधों की वृद्धि बेहतर है? किस गिलास के पौधों में वृद्धि सबसे अधिक है? Urvarak रासायनिक पदार्थ हैं जो विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं। वे खाद से कैसे भिन्न हैं? Urvarak का उत्पादन फैक्ट्रियों में किया जाता है। Urvarak के कुछ उदाहरण हैं urea, ammonium sulphate, superphosphate, potash, NPK अर्थात नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। इनके उपयोग से किसानों को गेहूँ, धान तथा मक्का जैसी फसलों की अच्छी उपज प्राप्त करने में सहायता मिलती है। परंतु उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वरता में कमी आई है। ये जल प्रदूषण का भी स्रोत बन गए हैं। अतः मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए हमें उर्वरकों के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग करना चाहिए अथवा दो फसलों के बीच में खेत को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए।
खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन एवं जल अवशोषण क्षमता में भी वृद्धि होती है। इससे मिट्टी में सभी पोषकों की प्रतिपूर्ति हो जाती है। मिट्टी में पोषकों की प्रतिपूर्ति का एक अन्य तरीका है फसल चक्रण। ये एक फसल के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाकर किया जा सकता है। पहले उत्तर भारत में किसान फलीदार चारा एक ऋतु में उगाते थे तथा गेहूँ दूसरी ऋतु में। इससे मिट्टी में नाइट्रोजन का पुनः पूरण होता रहता है। किसानों को इस पद्धति को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया गया है। पिछली कक्षाओं में आप राइजोबियम बैक्टीरिया के विषय में पढ़ चुके हैं। ये फलीदार लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों की ग्रंथिकाओं में पाए जाते हैं और वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। पृष्ठ सात। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक सारणी दी गई है। सारणी एक दशमलव एक, उर्वरक एवं खाद में अंतर। इसके बाद तीन शीर्षक लिखे गए हैं, क्रम संख्या, उर्वरक और खाद। क्रम संख्या एक। उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है। खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर एवं पौधों के अवशोषण के विघटन से प्राप्त होता है। दो, उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है। खाद खेतों में बनाई जा सकती है। तीन, उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होती। खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। चार, उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रचुरता में होते हैं। खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं। सारणी एक दशमलव एक में उर्वरक एवं खाद के बीच अंतर बताए गए हैं। खाद के लाभ। जैविक खाद उर्वरक की अपेक्षा अच्छी मानी जाती है। इसका मुख्य कारण है, इससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है।
इससे मिट्टी भुरभुरी एवं सरंध्र हो जाती है, जिसके कारण गैस विनिमय सरलता से होता है। इससे मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। इस जैविक खाद से मिट्टी का गठन सुधर जाता है। एक दशमलव छह। सिंचाई। जीवित रहने के लिए प्रत्येक जीव को जल की आवश्यकता होती है। पौधे के वृद्धि एवं परिवर्धन के लिए जल का विशेष महत्व है। पौधे की जड़ों द्वारा जल का अवशोषण होता है, जिसके साथ खनिजों और उर्वरकों का भी अवशोषण होता है। पौधों में लगभग 90 प्रतिशत जल होता है। जल आवश्यक है क्योंकि बीजों का अंकुरण शुष्क स्थिति में नहीं हो सकता। जल में घुले हुए पोषक का स्थानांतरण पौधे के प्रत्येक भाग में होता है। ये फसल की पाले एवं गर्म हवा से रक्षा करता है। स्वस्थ फसल वृद्धि के लिए मिट्टी की नमी को बनाए रखने के लिए खेत में नियमित रूप से जल देना आवश्यक है। निश्चित अंतराल पर खेत में जल देना सिंचाई कहलाता है। सिंचाई का समय एवं बारंबारता फसलों, मिट्टी एवं ऋतु में भिन्न होता है। गर्मी में पानी देने की बारंबारता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ऐसा क्यों है? क्या ये मिट्टी एवं पत्तियों से जल वाष्पन की दर अधिक होने से हो सकता है? बूझो ने कहा, इस वर्ष पानी देते समय मैं अधिक सतर्क हूँ। पिछली गर्मियों में मेरे पौधे सूख और मर गए थे। सिंचाई के स्रोत। कुएँ, जलकूप, तालाब, झील, नदियाँ, बाँध एवं नहर इत्यादि जल के स्रोत हैं। पृष्ठ आठ। सिंचाई के पारंपरिक तरीके। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र में एक व्यक्ति कुएँ से जल बाहर निकालते हुए दिखाया जा रहा है। कुओं, झीलों एवं नहरों में उपलब्ध जल को निकालकर खेतों तक पहुँचाने के तरीके विभिन्न क्षेत्रों में भिन्न-भिन्न हैं। मवेशी अथवा मजदूर इन विधियों में इस्तेमाल किए जाते हैं, अतः ये सस्ते हैं, परंतु ये कम दक्ष हैं। विभिन्न पारंपरिक तरीके निम्न हैं। एक, मोट यानी घिरनी। दो, चेन पंप। तीन, ढेकली।
चार, रहट या उत्तोलक तंत्र। चित्र एक दशमलव चार ए से डी तक। जल को ऊपर खींचने के लिए सामान्यतः पंप का उपयोग किया जाता है। पंप चलाने के लिए डीजल, बायोगैस, विद्युत एवं सौर ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। इस पृष्ठ में चित्र एक दशमलव चार ए में एक मोट को दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव चार बी में एक चेन पंप को दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव चार सी में ढेकली को प्रदर्शित किया गया है। चित्र एक दशमलव चार डी में रहट दिखाया गया है। पृष्ठ नौ। सिंचाई की आधुनिक विधियाँ। सिंचाई की आधुनिक विधियों द्वारा हम जल का उपयोग मितव्ययता से कर सकते हैं। मुख्य विधियाँ इस प्रकार हैं। एक, छिड़काव तंत्र, स्प्रिंकलर सिस्टम। इस विधि का उपयोग असमतल भूमि के लिए किया जाता है। यहाँ पर जल कम मात्रा में उपलब्ध है। ऊर्ध्व पाइपों यानी नलों के ऊपरी सिरों पर घूमने वाले नोजल लगे होते हैं। ये पाइप निश्चित दूरी पर मुख्य पाइप से जुड़े होते हैं। जब पंप की सहायता से जल मुख्य पाइप में भेजा जाता है तो वो घूमते हुए नोजल से बाहर निकलता है। इसका छिड़काव पौधों पर इस प्रकार होता है जैसे वर्षा हो रही हो। छिड़काव लॉन, कॉफी की खेती एवं कई अन्य फसलों के लिए अत्यंत उपयोगी है। चित्र एक दशमलव पाँच ए। इस पृष्ठ पर ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव पाँच ए, छिड़काव तंत्र। दो, ड्रिप तंत्र, ड्रिप सिस्टम। इस विधि में जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ों में गिरता है।
अतः इसे ड्रिप तंत्र कहते हैं। फलदार पौधों, बगीचों एवं वृक्षों को पानी देने का यह सर्वोत्तम तरीका है। इससे पौधे को बूंद बूंद करके जल प्राप्त होता है। चित्र एक दशमलव पाँच बी। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता। अतः ये जल की कमी वाले क्षेत्रों के लिए एक वरदान है। इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव पाँच बी ड्रिप तंत्र। पृष्ठ दस। एक दशमलव सात Kharpatwaar से सुरक्षा। बूझो और पहेली निकट के गेहूँ के खेत में गए और उन्होंने देखा कि खेत में फसल के साथ कुछ अन्य पौधे भी उग रहे हैं। बूझो ने कहा, क्या ये अन्य पौधे विशेष उद्देश्य के लिए उगाए गए हैं? खेत में कई अन्य अवांछित पौधे प्राकृतिक रूप से फसल के साथ उग जाते हैं। इन अवांछित पौधों को Kharpatwaar कहते हैं। Kharpatwaar हटाने को निराई कहते हैं। निराई आवश्यक है क्योंकि Kharpatwaar जल, पोषक, जगह और प्रकाश की स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालते हैं। कुछ Kharpatwaar Kataayi में भी बाधा डालते हैं तथा मनुष्य एवं पशुओं के लिए विषैले हो सकते हैं। Kharpatwaar को हटाने एवं उनकी वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए किसान विभिन्न तरीके अपनाता है। फसल उगाने से पहले खेत जोतने से Kharpatwaar उखाड़ने एवं हटाने में सहायता मिलती है। इससे Kharpatwaar पौधे सूखकर मर जाते हैं और मिट्टी में मिल जाते हैं। Kharpatwaar हटाने का सर्वोत्तम समय उनमें पुष्पन एवं बीज बनने से पहले का होता है। Kharpatwaar पौधों को हाथ से जड़ सहित उखाड़कर अथवा भूमि के निकट से काटकर समय-समय पर हटा दिया जाता है। ये कार्य खुरपी या हैरो की सहायता से किया जाता है। रसायनों के उपयोग से भी Kharpatwaar नियंत्रण किया जाता है, जिन्हें Kharpatwaarnaashi कहते हैं। जैसे दो फोर डैश डी खेतों में इनका छिड़काव किया जाता है, जिससे Kharpatwaar पौधे मर जाते हैं, परंतु फसल को कोई हानि नहीं होती। Kharpatwaarnaashi को जल में आवश्यकता अनुसार मिलाकर स्प्रेयर यानी फुहारे की सहायता से खेत में छिड़काव करते हैं। चित्र एक दशमलव छह। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है।
चित्र एक दशमलव छह, Kharpatwaarnaashi का छिड़काव। बूझो ने पूछा, क्या Kharpatwaarnaashi का प्रभाव इसको छिड़कने वाले व्यक्ति पर भी पड़ता है? जैसा पहले बताया गया है, Kharpatwaar की वृद्धि के समय तथा पुष्पन एवं बीज बनने के पहले ही Kharpatwaarnaashi का छिड़काव करते हैं। Kharpatwaarnaashi के छिड़काव से किसान के स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ सकता है, अतः उन्हें इन रसायनों का प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। छिड़काव करते समय उन्हें अपना मुंह एवं नाक कपड़े से ढक लेने चाहिए। एक दशमलव आठ कटाई। फसल की कटाई एक महत्वपूर्ण कार्य है। फसल पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। कटाई के दौरान या तो पौधों को खींचकर उखाड़ लेते हैं अथवा उसे धरातल के पास से काट लेते हैं। एक अनाज फसल को पकने में लगभग तीन से चार महीने का समय लगता है। हमारे देश में दराती की सहायता से हाथ द्वारा कटाई की जाती है। चित्र एक दशमलव सात अथवा एक मशीन का उपयोग किया जाता है जिसे हार्वेस्टर कहते हैं। काटी गई फसल से बीजों और दानों को भूसे से अलग करना होता है, इसे Threshing कहते हैं। ये कार्य कंबाइन मशीन द्वारा किया जाता है। चित्र एक दशमलव आठ जो वास्तव में हार्वेस्टर और थ्रेशर का संयुक्त रूप है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव सात दराती। पृष्ठ ग्यारह है। छोटे खेत वाले किसान अनाज के दानों को फटक कर यानी विनोइंग करके अलग करते हैं। चित्र एक दशमलव नौ। आप इसके विषय में कक्षा छह में पढ़ चुके हैं। इस पृष्ठ पर ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव आठ कंबाइन। पहेली ने कहा, कटाई के बाद कभी-कभी तने के टुकड़े खेत में ही रह जाते हैं जिन्हें किसान जला देते हैं। पहेली इन टुकड़ों के खेत में जलाने के कारण चिंतित है। वो जानती है कि इससे प्रदूषण होता है, इससे खेत में पड़ी फसल में आग लगने का खतरा भी है।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव नौ। विनोइंग यानी फटकने वाली मशीन। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर पीले रंग के बक्से में कुछ महत्वपूर्ण सूचना दी गई है। Kataayi पर्व। तीन चार महीनों के कठोर परिश्रम के बाद Kataayi का समय आता है। स्वर्णिम दानों से भरी खड़ी फसल किसानों के हृदय में उल्लास एवं अच्छे समय का भाव संचारित करती है। ये समय थोड़ा आराम करने एवं खुशी मनाने का है, क्योंकि पिछली ऋतु के प्रयत्न का फल मिलता है। इसीलिए भारत के सभी भागों में Kataayi का समय हर्षोल्लास एवं खुशी का होता है। पुरुष एवं महिलाएँ सभी मिलकर इस पर्व को मनाते हैं। Kataayi ऋतु के साथ कुछ विशेष पर्व जैसे पोंगल, बैसाखी, होली, दिवाली, नाबन्या एवं बिहू जुड़े हुए हैं। एक दशमलव नौ Bhandaran. उत्पाद का Bhandaran एक महत्वपूर्ण कार्य है। यदि फसल के दानों को अधिक समय तक रखना हो तो उन्हें नमी, कीट, चूहों एवं सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखना होगा। ताजा फसल में नमी की मात्रा अधिक होती है। यदि फसल के दानों यानी बीजों को सुखाए बिना भंडारित किया गया तो उनके खराब होने अथवा जीवों द्वारा आक्रमण से वे अंकुरण के लिए अनुपयोगी हो जाते हैं। अतः Bhandaran से पहले दानों यानी बीजों को धूप में सुखाना आवश्यक है, जिससे उनकी नमी में कमी आ जाए। इससे उनकी कीट पीड़कों, जीवाणु एवं कवक से सुरक्षा हो जाती है। किसान अपनी फसल उत्पाद का Bhandaran जूट के बोरों, धातु के पात्र यानी बिन्स में करते हैं, परंतु बीजों का बड़े पैमाने पर Bhandaran Sylo और Bhandaar गृहों में किया जाता है, जिससे उनको पीड़कों जैसे कि चूहे एवं कीटों से सुरक्षित रखा जा सके। चित्र एक दशमलव एक शून्य ए एवं बी। पहेली ने पूछा, मैंने अपनी मां को अनाज रखे लोहे के ड्रम में नीम की सूखी पत्तियाँ रखते देखा। मुझे आश्चर्य हुआ, क्यों? पृष्ठ बारह। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र दिखाया गया है, जिस पर अंग्रेजी में लिखा है एफ सी आई।
चित्र एक दशमलव एक शून्य ए। अनाज Bhandaran हेतु Sylo. इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में एक चित्र दिखाया गया है। चित्र एक दशमलव एक शून्य बी। Bhandaran गृहों में बोरों में अनाज का Bhandaran. नीम की सूखी पत्तियाँ घरों में अनाज के Bhandaran में उपयोग की जाती हैं। बड़े Bhandaar गृहों में अनाज को पीड़कों एवं सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखने के लिए रासायनिक उपचार भी किया जाता है। एक दशमलव एक शून्य जंतुओं से भोजन। क्रियाकलाप एक दशमलव तीन। अपनी अभ्यास पुस्तिका में निम्न तालिका बनाकर उसे पूरा कीजिए। इसके बाद तालिका में तीन शीर्षक लिखे गए हैं। क्रम संख्या, खाद्य पदार्थ, स्रोत। क्रम संख्या एक, दूध। गाय, भैंस, बकरी, ऊंटनी। क्रम संख्या दो, क्रम संख्या तीन, क्रम संख्या चार। इनके सामने रिक्त स्थान दिए गए हैं जिन्हें आप भरें। इस सारणी की पूर्ति करने के पश्चात आपने देखा होगा कि पौधों की तरह ही जंतु भी हमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ प्रदान करते हैं। समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग मछली का मुख्य आहार के रूप में उपयोग करते हैं। पिछली कक्षाओं में पौधों से प्राप्त होने वाले खाद्य पदार्थों के विषय में आप पढ़ चुके हैं। हमने अभी सीखा कि फसल उत्पादन के विभिन्न चरण हैं, बीजों का चयन, Buaai इत्यादि। इसी प्रकार घरों में अथवा फार्म पर पालने वाले पालतू पशुओं को उचित भोजन, आवास एवं देखभाल की आवश्यकता होती है। जब ये बड़े पैमाने पर किया जाता है तो इसे Pashupalan कहते हैं। पहेली ने कहा, मछली स्वास्थ्य के लिए अच्छा आहार है। हमें मछली से कॉड लीवर तेल मिलता है जिसमें विटामिन डी अधिक मात्रा में पाया जाता है। पृष्ठ तेरह है। प्रमुख शब्द, Krishi Paddhtiyaan, Pashupalan, फसल, Urvarak, Bhandaar Grih, Kataayi, Sinchaayi, Khareef, Khaad, Hal, Rabi, बीज, Sylo, Buaai, Bhandaran, Threshing, Kharpatwaar, Kharpatwaarnaashi, Fatakana, आपने क्या सीखा? अपनी बढ़ती हुई जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए हमें विशिष्ट कृषि पद्धतियों को अपनाना होता है। किसी स्थान पर उगाए जाने वाले एक ही प्रकार के पौधों को फसल कहते हैं। भारत में फसलों को ऋतु के आधार पर हम दो वर्गों में बांट सकते हैं, Rabi और Khareef फसल। जुताई करके मिट्टी तैयार करना और उसे समतल करना आवश्यक है। इस कार्य के लिए Hal तथा पाटल का उपयोग किया जाता है। बीजों को उचित गहराई पर बोना तथा उनके बीच उचित दूरी रखना अच्छी उपज के लिए आवश्यक है। बीजों की अच्छी किस्म का चयन करके स्वस्थ बीजों को बोया जाता है। सीड ड्रिल की सहायता से Buaai की जाती है। मिट्टी में पोषकों की समृद्धि और पुनः पूर्ति की आवश्यकता होती है, जिसे कार्बनिक Khaad तथा Urvarak के उपयोग से किया जाता है। फसलों की नई किस्मों के आने से रासायनिक उर्वरकों के उपयोग में बहुत वृद्धि हुई है। उचित समय एवं अंतराल पर फसल को जल देना Sinchaayi कहलाता है। निराई में अवांछित एवं बिना उगाए पौधों को हटाया जाता है, जिन्हें Kharpatwaar कहते हैं। Kataayi का अर्थ है पकी हुई फसल को हाथों या मशीन से काटना। दानों को भूसे से अलग करना Threshing कहलाता है। बीजों को पीड़कों एवं सूक्ष्म जीवों से संरक्षित करने के लिए उचित Bhandaran आवश्यक है। पशुओं को पालकर भी खाद्य पदार्थ प्राप्त किया जाता है, इसे Pashupalan कहते हैं। अभ्यास एक, उचित शब्द छांटकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तैरने, जल, फसल, पोषक, तैयारी। क, एक स्थान पर एक ही प्रकार के बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को रिक्त स्थान कहते हैं। ख, फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की रिक्त स्थान होती है। ग, क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर रिक्त स्थान लगेंगे। घ, फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूर्य का प्रकाश एवं मिट्टी से रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान आवश्यक है। दो, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी से कीजिए। कॉलम ए, एक, Khareef फसल। दो, Rabi फसल। तीन, रासायनिक Urvarak. चार, कार्बनिक Khaad. कॉलम बी, ए, मवेशियों का चारा। बी, यूरिया एवं सुपरफॉस्फेट। सी, पशु अपशिष्ट, गोबर, मूत्र एवं पादप अवशेष। डी, गेहूँ, चना, मटर। ई, धान एवं मक्का। तीन, निम्न के दो दो उदाहरण दीजिए। क, Khareef फसल। ख, Rabi फसल। चार, निम्न पर अपने शब्दों में एक एक पैराग्राफ लिखिए। क, मिट्टी तैयार करना। ख, Buaai. ग, निराई। घ, Threshing. पांच, स्पष्ट कीजिए कि Urvarak Khaad से किस प्रकार भिन्न है। छह, Sinchaayi किसे कहते हैं? जल संरक्षित करने वाली Sinchaayi की दो विधियों का वर्णन कीजिए। सात, यदि गेहूँ को Khareef ऋतु में उगाया जाए तो क्या होगा? चर्चा कीजिए। आठ, खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है? व्याख्या कीजिए। नौ, Kharpatwaar क्या है? हम उनका नियंत्रण कैसे कर सकते हैं? दस, निम्न बॉक्स को सही क्रम में इस प्रकार लगाइए कि गन्ने की फसल उगाने का रेखाचित्र तैयार हो जाए। एक, फसल को चीनी मिल में भेजना। दो, Sinchaayi. तीन, Kataayi. चार, Buaai. पांच, मिट्टी तैयार करना। छह, खेत की जुताई करना। सात, Khaad देना। पृष्ठ पंद्रह। ग्यारह, नीचे दिए गए संकेतों की सहायता से पहेली को पूरा कीजिए। ऊपर से नीचे की ओर। एक, Sinchaayi का एक पारंपरिक तरीका। दो, बड़े पैमाने पर पालतू पशुओं की उचित देखभाल करना। तीन, फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है। छह, फसल पक जाने के बाद काटना। बाईं से दाईं ओर।
एक, शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलें। चार, एक ही किस्म के पौधे जो बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं। पाँच, रासायनिक पदार्थ जो पौधों को पोषक प्रदान करते हैं। सात, Kharpatwaar हटाने की प्रक्रिया। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, मिट्टी में कुछ बीज बोइए तथा ड्रिप Sinchaayi लगाइए। प्रतिदिन अपने प्रेक्षण नोट कीजिए। क, आपके विचार में क्या इस विधि से जल की बचत होती है? ख, बीज में होने वाले परिवर्तन का अवलोकन कीजिए। दो, विभिन्न प्रकार के बीज एकत्र कर छोटे थैलों में रखिए। इन थैलियों को हर्बेरियम में लगाकर नाम लिखिए। तीन, कृषि में उपयोग आने वाली कुछ मशीनों के चित्र एकत्र कीजिए तथा इन्हें फ़ाइल में लगाकर उनके नाम और उपयोग लिखिए। चार, परियोजना कार्य। एक, किसी फार्म, पौधशाला अथवा बगीचे का भ्रमण कीजिए तथा निम्नलिखित की जानकारी प्राप्त कीजिए। क, बीज चयन का महत्व। ख, Sinchaayi की विधियाँ। ग, अधिक शीत एवं अधिक गर्मी के मौसम का पौधों पर प्रभाव। घ, लगातार वर्षा का पौधों पर प्रभाव। ड, उपयोग में आने वाले Urvarak एवं Khaad. पृष्ठ सोलह। भ्रमण अध्ययन का एक उदाहरण। हिमांशु एवं उसके मित्र ठीकरी गाँव जाने के लिए बहुत उत्सुक एवं जिज्ञासु थे। वे श्री जीवन पटेल के फार्म हाउस पर गए। वे बीज एवं अन्य वस्तुएँ एकत्र करने के लिए अपने थैले भी ले गए। हिमांशु, श्रीमान जी नमस्कार, मैं हिमांशु हूँ और ये मेरे मित्र मोहन, डेविड एवं सबीहा हैं। हम फसल एवं अन्य क्रियाकलापों के विषय में कुछ जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। कृपया हमारा मार्गदर्शन कीजिए। श्री पटेल, नमस्कार, आप सबका स्वागत है। आप क्या जानना चाहते हैं? सबीहा, आपने कृषि का कार्य कब प्रारंभ किया और आप कौन सी मुख्य फसलें उगाते हैं? श्री पटेल, लगभग पचहत्तर वर्ष पूर्व मेरे दादाजी ने यह कार्य प्रारंभ किया था। मुख्य रूप से हम गेहूँ, चना, सोयाबीन एवं मूंग की फसल उगाते हैं।
डेविड, श्रीमान, क्या हमें कृषि की पारंपरिक एवं आधुनिक पद्धतियों के बारे में बताएँगे? श्री पटेल, पहले हम दराती, Hal, बैल, कुदाली जैसे पारंपरिक औजारों का उपयोग करते थे तथा Sinchaayi के लिए वर्षा जल पर निर्भर रहते थे। परंतु अब हम Sinchaayi के आधुनिक तरीकों का उपयोग करते हैं। हम ट्रैक्टर, कल्टीवेटर, सीड ड्रिल एवं हार्वेस्टर का प्रयोग करते हैं। हमें उन्नत किस्म के बीज मिलते हैं। हम मिट्टी की जांच करते हैं तथा खाद एवं Urvarak का प्रयोग करते हैं। कृषि के लिए दूरदर्शन, रेडियो एवं अन्य माध्यमों से नवीन जानकारी प्राप्त होती है। परिणामतः हमें बड़े स्तर पर अच्छी उपज प्राप्त होती है। इस वर्ष हमें चने की 9 से 11 क्विंटल प्रति एकड़ उपज प्राप्त हुई है। इसी प्रकार 20 से 25 क्विंटल प्रति एकड़ गेहूं की उपज प्राप्त हुई है। मेरे विचार में अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए नई तकनीक एवं जागरूकता की आवश्यकता है। मोहन, सबीहा यहां आओ, देखो यहां कुछ केंचुए हैं। क्या ये किसान की सहायता करते हैं? सबीहा, ओ मोहन, इसके विषय में हमने कक्षा छह में पढ़ा था। श्री पटेल, केंचुए मिट्टी को उलट-पुलट कर पोला कर देते हैं, जिससे वायु का आवागमन ठीक प्रकार से होता है, अतः ये किसान के मित्र हैं। डेविड, क्या हम उन फसलों के बीज ले सकते हैं जिन्हें आप यहां उगाते हैं? उन्होंने कुछ बीज, Urvarak एवं मिट्टी के नमूने थैलियों में एकत्र किए। हिमांशु, श्रीमान, हम आपके आभारी हैं कि आपने हमें इतनी जानकारी दी तथा हमारे भ्रमण को सुखद बनाया। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय एक यहां समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.